नमस्कार साथियों, मैं मनीष मेवाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी शानदार, जबरदस्त और जिंदाबाद होंगे और आप सभी की कक्षा 12 की तैयारियां काफी बेहतरीन चल रही होंगी। हम पढ़ रहे हैं कक्षा 12 की राजनीति विज्ञान और उसमें पढ़ रहे हैं स्वतंत्र भारत में राजनीति की किताब का अध्याय चार, भारत के विदेश संबंध, और आज उसका लेक्चर नंबर सिक्स है। आज ये हमारा इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर होगा और फिर इस लेक्चर के साथ जो हमारा चैप्टर है ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। सिक्स्थ लेक्चर है, लेक्चर वन टू थ्री फोर फाइव हमने कवर कर ली है। काफ़ी कुछ इस चैप्टर का उसमें कवर कर लिया है और बहुत बेहतरीन बेहतरीन जो टॉपिक्स हैं वो हमने इस चैप्टर में पढ़े हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने उन्हें बड़ी गहराई के साथ पढ़ा होगा। पर आज क्या पढ़ेंगे सर? आज हम लास्ट टॉपिक में हम लोगों ने लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था भारत पाकिस्तान के संबंधों के बारे में, उसमें एक टॉपिक और है कारगिल संघर्ष, ये भी पढ़ेंगे। फिर उसके बाद बात करेंगे भारत की परमाणु नीतियों की, कि भारत की परमाणु नीति क्या है, परमाणु कार्यक्रम क्या है भारत का, और उसके बाद फिर 1970s के बाद विश्व राजनीति के बदलते समीकरण क्या है, किस प्रकार से जो विश्व की राजनीति है वो बदलती है 1977 में, 1990 में, ये सब कुछ जो है वो हम नेक्स्ट चैप्टर्स में पढ़ेंगे, आने वाले जो अध्याय हैं उनमें पढ़ेंगे। बस एक थोड़ा सा आपको ओवरव्यू यहाँ पर दिया गया है एक बॉक्स में, जो कि अपन लोग कवर कर लेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज के लेक्चर को। कारगिल संघर्ष या कारगिल स्ट्रगल कॉन्फ्लिक्ट आप उसे कह सकते हैं। अब आप सबको पता है कारगिल जगह का नाम है, कहां पर है पहले यहीं पर आ जाइए। चलिए आप आपको वो जगह ही दिखा देते हैं। और आपको पता है कि पाकिस्तान और कहाँ तो अटैक कर सक, नहीं सक, कर सकता, वो सिर्फ उसको बार बार में कश्मीर दिखता है, ठीक है। तो कश्मीर में भागा और इस बार कहाँ पर ये कारगिल आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर ये कारगिल है, श्रीनगर से थोड़ा सा ऊपर, ठीक है, कारगिल है। ये आपको मैप भी है, आपकी किताब का ही है, एनसीईआरटी का ही है, जहाँ पर तिब्बत वाला टॉपिक पढ़ा रखा है उसी वाला वो मैप है। तो ये देखिए कारगिल जो है यहाँ पर, तो यहाँ पर संघर्ष हुआ। अब आइए कैसे जानते हैं। 1999 के शुरुआती महीनों में भारतीय इलाके के नियंत्रण सीमा रेखा के कई ठिकानों जैसे द्रास, मास्को, काकसर और बटालिक पर अपने को मुजाहिदीन बताने वालों ने कब्जा कर लिया। देखिए अब सबसे पहले तो क्या कहा, 1999 में भारत के जो कंट्रोल में है, जो एरिया भारत के कंट्रोल में है, वहां के कुछ एरिया जैसे द्रास, मास्को और काकसर और बटालिक, इन पर किसने कब्जा कर लिया है? मुजाहिदीन ने कर लिया है। मुजाहिदीन एक तरीके से ग्रुप है बेटा, ठीक है, मुजाहिदीन एक तरीके से ग्रुप है जो ये कहा जाता है कि इस्लाम के रक्षक के रूप में इनको जाना जाता है। तो ये खुद को क्या बता रहे हैं, मुजाहिदीन बता रहे हैं। और मुजाहिदीनों ने क्या कर लिया, कारगिल के इन इलाकों पर क्या कर लिया है, कब्जा कर लिया है, जो कि किसके कंट्रोल में है, <clears throat> भारत के कंट्रोल में, भारत की सीमा के अंदर है। परंतु कौन कंट्रोल करके बैठा है, मुजाहिदीन कंट्रोल करके बैठे हैं। पाकिस्तानी सेना की इसमें मिली भगत भापकर भारतीय सेना इस कब्जे के खिलाफ हरकत में आई। इससे दोनों देशों के बीच संघर्ष छिड़ गया। अब ये मुजाहिदीन कहाँ के हैं, ये पाकिस्तानी है, और भारत को लगा कि इसमें जो मिली भगत है वो किसकी है, पाकिस्तानी सेना की है।
बिना पाकिस्तानी सेना के इन्वॉल्वमेंट के यहाँ नहीं पहुँच सकते वो। तो पाकिस्तानी सेना की इन्वॉल्वमेंट है तो इसलिए भारतीय सेना भी क्या हो गई, एक्टिव हो गई और उनको आगे बढ़ने से रोका और उनको वापस पीछे धकेलने की पूरी पूरी कोशिश करती है। इस कब्जे के खिलाफ हरकत में आती है और फिर दोनों देशों के बीच में क्या है, संघर्ष छिड़ जाता है। भारत और पाकिस्तान में फिर डिशुम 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 हो जाएगी और फिर एक बार पाकिस्तान अपनी बेइज्जती करा करके लौट जाएगा। इसे कारगिल की लड़ाई के नाम से जाना जाता है। 1999 के मई जून में यह लड़ाई जारी रही। 26 जुलाई 1999 तक भारत अपने अधिकतर ठिकानों पर पुनः अधिकार कर चुका था। तो 26 जुलाई 1999, ठीक है ना, ये कारगिल दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है बेटा, ठीक है ना, कारगिल डे जो होता है वो इसी दिन मनाया जाता है। तो 26 जुलाई 1999 को जितने ठिकानों पर मुजाहिदीन पहुँचे थे उनमें से अधिकतर ठिकाने वापस भारत अपने ले लेता है और मुजाहिदीनों को वापस क्या कर देता है, भेज देता है। कारगिल की लड़ाई ने पूरे विश्व का ध्यान खींचा था क्योंकि इससे ठीक एक साल पहले दोनों देश परमाणु हथियार बनाने की अपनी क्षमता का प्रदर्शन कर चुके थे। देखिए अब एक बात देखिएगा, 1947 में लड़ाई हुई, उसके बाद 1965 में हुई, उसके बाद 1971 में हुई और फिर उसके बाद 1999 में हुई। अब देखिए ये जब तीन लड़ाइयाँ हुई ये नॉर्मल लड़ाई मानी गई। नॉर्मल लड़ाई क्यों मानी गई? क्योंकि दोनों के पास, चाहे भारत हो चाहे पाकिस्तान हो, दोनों के पास ही परमाणु हथियार नहीं थे। क्योंकि परमाणु हथियार एक बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं दूसरे देशों को जिन पे ये परमाणु बम फोड़े जाते हैं। हम शीत युद्ध में दोनों देशों ने आराम से बातचीत से युद्ध को टाल दिया, एक जो बड़ी लड़ाई होने वाली थी उसको टाल दिया। उसके लिए हम क्यों धन्यवाद करते हैं? क्योंकि अगर वो दोनों कोई सा भी देश है, चाहे सोवियत संघ हो चाहे अमेरिका हो, अगर वो परमाणु बम का इस्तेमाल कर लेते हैं तो उसको बहुत बहुत बुरे परिणाम हमें देखने को मिलते हैं। जैसे हमने देखा हिरोशिमा नागासाकी पर एटम बम गिराए गए, परमाणु बम गिराए गए, तो उसका आज तक जापान को इफेक्ट देखने को मिलता है, वहाँ की हेल्थ इश्यूज रहते हैं, बहुत सी कुछ ऐसी समस्याएं देखने को मिलती है। और अगर परमाणु बम शुरू हो जाते हैं तो थोड़ा सा दोनों देशों के लिए खतरा और आसपास के देशों के लिए कहीं ना कहीं पूरे विश्व को वो प्रभावित करते हैं। तो सैंतालीस, पैंसठ और इकहत्तर, यहाँ तक क्या था कि कोई परमाणु बम नहीं था, कोई परमाणु बम नहीं था। पर निन्यानवे में क्या करा, अट्ठानवे में दोनों ही देश अपने परमाणु बम बना चुके हैं। हम भारत का भी पढ़ेंगे, ठीक है। अट्ठानवे में जब दोनों ही देश बना चुके हैं और निन्यानवे में जब ये कारगिल संघर्ष हुआ है तो पूरी दुनिया को चिंता हो गई कि कहीं भारत और पाकिस्तान दोनों अपने परमाणु हथियारों का इस्तेमाल ना कर ले। बहरहाल ये लड़ाई सिर्फ कारगिल के इलाके तक ही सीमित रही, पर यह लड़ाई आगे नहीं बढ़ी, वहां तक ही सीमित रही। पाकिस्तान में इस लड़ाई को लेकर बहुत विवाद मचा। कहा गया कि सेना के प्रमुख ने प्रधानमंत्री को इस मामले में अंधेरे में रखा था। अब देखिए, अब यहाँ पर सेना के जो जनरल थे वो परवेज मुशर्रफ साहब थे। अब यहाँ पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कह रहा है लड़ाई हुई मुझे तो पता ही नहीं है। <laughs> तो ये जो सेना का प्रमुख है वो मुझे अंधेरे में रख रहा, मुझे कुछ बताया ही नहीं जा रहा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, कब लड़के आगे तुम लोग बताओ तो सही मुझे। मतलब पाकिस्तान में थोड़ा सा मिलिट्री का जो डोमिनेंस है ना वो ज़्यादा है। मिलिट्री का क्या है, वर्चस्व है, दबदबा है, वहाँ लोकतंत्र सही से चल नहीं पाता है, ठीक है। वहाँ आर्मी की बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस है, आप कह सकते हैं कि बार बार में हर काम में जो दखलंदाजी करती है वो वहाँ की आर्मी करती है। तो उस समय में भी ऐसा ही हुआ। अब यहाँ पे 1999 में इधर ये लोग भारत से लड़कर के गए और वहां पे निन्यानवे में क्या करा, ये परवेज मुशर्रफ साहब ने क्या करा, सरकार को तो हटा दिया, सरकार का कर दिया तख्ता पलट, और अपने आप को क्या है, राष्ट्र अध्यक्ष घोषित कर लिया कि भाई जो कुछ हूं वो मैं हूं। उसके बाद इन्होंने अपने आप को राष्ट्रपति घोषित कर लिया, पांच साल के लिए कार्यकाल बढ़ा लिया कि अब मैं मैं पांच साल तक आने वाले समय तक राष्ट्रपति रहूंगा। और सारी जगह जितने भी वहां राज्य हैं वहां पर चुनाव कराए गए हैं, सब कुछ कराया गया है, वहां नेता चुने गए हैं, परंतु ये कहा गया कि सबके फैसले मेरे बाद में होंगे, मेरा फैसला सबसे ऊपर होगा, मैं जैसा बोलूंगा वैसा ही होगा। अब ये कौन है? ये आर्मी के पर्सन है, ये आर्मी के पर्सन है। जिन लोगों को लोगों ने चुना था उनकी कोई वैल्यू नहीं रही। जैसे मान लीजिए कि किसी इस एक्स व्यक्ति को लोगों ने चुना, एक्स को चुना, वाई को चुना, जेड को चुना, इन सबको चुना, ठीक है ना। ये सब वहां की संसद में बैठे हैं, वहां के राज्यों की विधानसभाओं में बैठे हैं, ठीक है। कोई मुख्यमंत्री होगा, कोई कुछ होगा, कोई कुछ होगा, परंतु इनकी कोई नहीं चलेगी। फाइनल डिसीजन किसका होगा? जनरल परवेज मुशर्रफ का होगा। ये कहानी हम क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके हैं, चैप्टर वन लोकतंत्र क्यों और क्या में, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आप लोगों ने पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी तो कोई बात नहीं, परंतु पाकिस्तान की खुद की स्थितियां बेहतर नहीं है, खुद की स्थितियां खुद सुधार नहीं पाता और फिर वो बार बार में लड़ने आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री जी को नहीं बताता कि पाकिस्तान लड़ाई भी लड़ रहा है। इस लड़ाई के तुरंत बाद पाकिस्तान की हुकूमत पर जनरल परवेज मुशर्रफ की अगुवाई में पाकिस्तानी सेना ने नियंत्रण कर लिया। तो यहाँ पर फिर इस लड़ाई के जस्ट बाद क्या हुआ कि पाकिस्तान की हुकूमत पर किसका राज चलने लगा? जनरल परवेज मुशर्रफ का राज चलने लगा, ठीक है। इन्होंने क्या कर लिया, अपना राज बिठा लिया और पाकिस्तानी सेना फिर से वहां कंट्रोल करने लगी, सरकार को हटा दिया गया। अब बात करते हैं भारत की परमाणु नीति की। इंडिया की न्यूक्लियर पॉलिसी क्या है? इस दौर की एक खास बात थी भारत का परमाणु विस्फोट। भारत ने उन्नीस सौ चौहत्तर के मई में परमाणु परीक्षण किया। देखिए, सबसे पहले जो भारत ने परमाणु परीक्षण किया है वो कब किया? उन्नीस सौ चौहत्तर के मई में परमाणु परीक्षण करा है, ठीक है। पहला जो परमाणु परीक्षण भारत ने करा है वो कब करा है? मई 1974 में भारत ने परमाणु परीक्षण करा था। अब ये वाला जो दौर हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, नेहरू जी के बाद का जो दौर चल रहा है, विदेशी संबंध की ही बात हम लोग कर रहे हैं। देखिए, देश की कोई भी गतिविधि हो वो बाहर के देशों को प्रभावित करती है और बाहर के देशों की गतिविधि हमें प्रभावित करती है। जैसे हम लोगों ने स्टार्टिंग में लेक्चर वन में डिस्कस भी करा था कि अगर मुझे कहीं रहना है या मुझे कुछ करना है तो मैं घर के माहौल के साथ साथ आस पड़ोस का भी माहौल देखूंगा। उसी प्रकार से क्या है कि देश की नीतियां, देश को नीतियां के लिए बाहर की नीतियां क्या है और हमारे देश की नीतियां क्या है, दोनों प्रभावित करती है। तो इसलिए हमें क्या है, बाहर अगर हमारे आस पड़ोस का देश चाइना अगर परमाणु हथियार बना रहा है, बड़े-बड़े जो देश है वो परमाणु हथियार बनाते हैं, तो ये हमारे भी जिम्मेदारी बनती है कि हम हमें सेफ रखने के लिए, किसी को बर्बाद करने के लिए नहीं, पर खुद को सही रखने के लिए, खुद को सेफ रखने के लिए जरूरी है कि हमारे पास परमाणु हथियार हो। क्योंकि हमने शीत युद्ध वाले में पढ़ा था, क्या हुआ कि अमेरिका सोवियत संघ पर इसलिए अटैक नहीं करता क्योंकि उनको पता वो हमारे बराबर ताकतवर है। सोवियत संघ इसलिए अटैक नहीं करता अमेरिका पर क्योंकि उनको पता है ये हमारे बराबर है। तो इसलिए अगर हमने परमाणु बम नहीं बनाए तो क्या होगा लोग हमें कमजोर समझेंगे, वो हमें दबाएंगे, दूसरे देश हमें दबाएंगे, कभी परमाणु बम फोड़ने की धमकी देंगे, पर अगर हमारे पास भी होंगे तो उनको पता होगा नहीं नहीं साहब भारत के पास परमाणु बम है, अगर हम फोड़ेंगे तो वो भी फोड़ देंगे, ठीक है ना। और ये कोई दिवाली वाले बम नहीं है जो कि हाँ बस मजाक में फोड़ देंगे, नहीं, पर डराने के लिए, दूसरे को हमारी ताकत दिखाने के लिए जरूरी है। और हमेशा से हमेशा से भारत का हर प्रधानमंत्री यही कहता हुआ आया है कि हमने परमाणु बम जो बनाया है वो हमारी रक्षा के लिए बनाया है, किसी को बर्बाद करने के लिए नहीं बनाया। और नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी अपनाई है कि हम कभी भी आगे से चल करके परमाणु बम का इस्तेमाल नहीं करेंगे, परंतु अगर किसी देश ने कुछ भी हलचल करी तो फिर हम उसको बख्शेंगे भी नहीं, हम उसको छोड़ेंगे भी नहीं। तेज गति से आधुनिक भारत के निर्माण के लिए नेहरू ने हमेशा विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अपना विश्वास जताया। तो जवाहरलाल नेहरू जी का हमेशा से ही क्या था, विज्ञान पर और प्रौद्योगिकी, ठीक है, साइंस और टेक्नोलॉजी पर बहुत विश्वास था उनका कि जो भी काम हो साइंस और टेक्नोलॉजी के हिसाब से होना चाहिए और साइंस और टेक्नोलॉजी में जितनी ग्रोथ हो सकती है, जितनी बढ़ोतरी हो सकती है वो होनी चाहिए। नेहरू की औद्योगिकरण की नीति का एक महत्वपूर्ण घटक परमाणु कार्यक्रम था। तो जो नेहरू जी का औद्योगिकरण है, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, जो हम चैप्टर तीन में पढ़ करके आए, जो हम लोग चैप्टर तीन में पढ़ करके आए, औद्योगिकरण इंडस्ट्रियलाइजेशन की जो नीति है, इसमें नेहरू जी के लिए एक इंपॉर्टेंट बात थी परमाणु कार्यक्रम। न्यूक्लियर प्रोग्राम भी नेहरू जी के लिए एक इंपॉर्टेंट मुद्दा था कि हमें न्यूक्लियर बनाने हैं, हमारा परमाणु हथियार हमें बनाने हैं। इसकी शुरुआत 1940 के दशक के अंतिम सालों में होमी जहांगीर भाभा के निर्देशन में हो चुकी थी, ठीक है। तो इसकी शुरुआत धीरे-धीरे परमाणु कार्यक्रमों की शुरुआत जो है 1940 के दशक में होमी जहांगीर भाभा जी के नेतृत्व में हो चुकी थी और इनको होमी जहांगीर भाभा जी को father of Indian nuclear programme कहा जाता है, father of Indian nuclear programme, ठीक है। भारत शांतिपूर्ण उद्देश्यों में इस्तेमाल के लिए अणु ऊर्जा बनाना चाहता था, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। भारत शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए, ठीक है, शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए। देखिए बताऊं क्या होता है कि दो तरीके होते हैं। जैसे मान लीजिए एक कोई आज मेरा दुश्मन है, एक तरीका तो ये है कि मैं उसको कमजोर करूं, ठीक है, और दूसरा तरीका यह है कि मैं खुद को मजबूत बनाऊं, ठीक है। तो भारत की हमेशा से यही नीति रही है कि हम किसी को कमजोर करना नहीं चाहते, पर हम खुद कमजोर रहेंगे भी नहीं। अगर कोई दूसरा देश परमाणु हथियार बना रहा है तो हम पीछे क्यों रहें? ये तो फिर कल को ये हो गया कि भाई हम कमजोर और आप शक्तिशाली हो, आप ताकतवर हो। इसलिए क्या करा कि हमने खुद ने हमारे परमाणु हथियार बनाए, और किस लिए? शांति के लिए, शांति स्थापित रहेगी। क्योंकि दूसरा देश जब भी परमाणु बम का अटैक करने की सोचेगा तो उसको पता रहेगा भारत के पास भी परमाणु हथियार है, हमें सेफ रहना होगा, हमें बच करके रहना होगा भारत से, अगर भारत ने इस्तेमाल कर लिया तो ज्यादा नुकसान देगा। तो भारत ने हमेशा खुद को सेफ रखने के लिए और विश्व में शांति स्थापित करने के लिए ही परमाणु हथियार बनाए। भारत हमेशा से कहता हुआ आया कि हम कभी भी पहले से आगे चलकर परमाणु हथियार का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये पूरी दुनिया इसकी गवाही दे ले चाहिए कि कभी भी हम आगे से चल के परमाणु बम का हथियार का इस्तेमाल नहीं करेंगे, पर अगर किसी देश ने चेतावनी दी या किसी देश ने पहले इस्तेमाल करा फिर हम उसको छोड़ेंगे नहीं।
नेहरू परमाणु हथियारों के खिलाफ थे, उन्होंने महाशक्तियों पर व्यापक परमाणु निशस्त्रीकरण के लिए जोर भी दिया। देखिए, अब परमाणु हथियारों के खिलाफ थे नेहरू जी। परमाणु हथियारों के खिलाफ क्यों थे नेहरू जी? क्योंकि आपको पता उस समय शीत युद्ध चल रहा था और शीत युद्ध में दोनों ही महाशक्तियां लड़ने को उतारू थी, बस लड़ ले लड़ ले, हम भी लड़ लें, ठीक है, परमाणु बम फोड़ दें। तो इसलिए नेहरू जी ने ये कहा कि परमाणु निशस्त्रीकरण होना चाहिए। मतलब क्या है, जितने भी हमारे पास परमाणु हथियार हैं इन दोनों महाशक्तियों के पास, वो छोड़ देने चाहिए, ठीक है ना। प्यार प्रेम से शांति से रहना चाहिए हम लोगों को। इस प्रकार से आप दो परमाणु हथियार आप बनाओगे, फिर वो बनाएगा, फिर वो और बनाएगा, वो और बनाएगा, इससे क्या होगा, परमाणु हथियार ज्यादा बनते जाएंगे। ये नहीं होना चाहिए, परमाणु हथियार पूरे खत्म होने चाहिए, किसी देश के पास कोई परमाणु हथियार ना हो, ये सबसे बढ़िया पॉलिसी है, जिससे क्या होगा कि पूरे देश में ही, पूरी दुनिया में ही क्या है, शांति बनी रहेगी। बहरहाल परमाणु आयुधों में बढ़ोतरी होती रही। साम्यवादी शासन वाले चीन ने उन्नीस सौ चौंसठ के अक्टूबर में परमाणु परीक्षण किया, तो परंतु ऐसा हुआ नहीं कि भाई परमाणु बिल्कुल ही सारे देशों ने खत्म कर दिए हो या हटा दिए हो, नहीं, परमाणुओं की जो संख्या है वो बढ़ती गई बढ़ती गई, हर देश धीरे धीरे परमाणु बनाने शुरू कर दिया और चीन ने उन्नीस सौ चौंसठ के अक्टूबर में परमाणु परीक्षण कर लिया था। अब इस उन्नीस सौ चौंसठ में जब चीन परमाणु परीक्षण कर लेता है तो पांच देश ऐसे थे जिनके पास परमाणु हथियार थे उस समय। उन्नीस सौ चौंसठ तक की मैं बात कर रहा हूं, जिसमें यूएसए सबसे पहले, यूएसएसआर जो आज का रशिया है, उसके अलावा चाइना, फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम या जिसे आप ब्रिटेन, इंग्लैंड भी कह सकते हैं, ये पांच देश हैं। अब इन पांचों देशों ने मिलकर करके एक बहुत बढ़िया साजिश चलने की कोशिश करी थी, ठीक है ना। साजिश ये करी लोगों ने, इन्होंने 1968 में ये एक पॉलिसी लेकर के आए, ठीक है, पॉलिसी लेकर आए परमाणु अप्रसार संधि, कि भाई परमाणु का प्रसार नहीं होगा, परमाणु अब कोई नहीं बनाएगा, ठीक है ना। और उस पर पूरी दुनिया को, राष्ट्र अध्यक्षों को बुलाया गया और कहा गया कि आप इस पर ट्रीटी पर साइन कर दीजिए, जिससे क्या होगा, विश्व में शांति स्थापित होगी, क्योंकि अगर किसी के पास ही परमाणु नहीं रहेंगे तो बहुत अच्छी बात है ये तो। तो इंडिया इस बात से बिल्कुल सहमत था, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, किसी के पास ही परमाणु नहीं होने चाहिए। परंतु इन लोगों ने क्या कहा कि भाई इन पांच देशों के अलावा आपसे कोई भी परमाणु का परीक्षण नहीं करेगा। तो भारत ने बोला भाई ये तो चीटिंग वाली बात है ना, या तो पहले आप पांचों देश भी परमाणु का हथियार जो है उनको हटा दो, वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर दो, ये तो क्या हो जाएगा, आप अपने आप को पांचों आप महाशक्तियां घोषित कर रहे हो एक तरीके से, आप तो कल को पूरी दुनिया पर दबाव बनाओगे अपना, पूरी दुनिया को डराओगे, देखो हमारे पास परमाणु हथियार है, हमारे पास परमाणु हथियार है। भारत ने कभी भी उस उन्नीस सौ अड़सठ की परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर नहीं करे और ललकार दिया इन पांचों देशों को, बोले ये आप लोगों की चीटिंग है, ये बेईमानी है आप लोगों की कि आप पांचों ने अपने परमाणु हथियार बना लिए और बाकी दूसरे देशों को इस गतिविधि में फंसा रहे हो कि कोई भी परमाणु प्रसार नहीं करेगा, कोई भी परमाणु नहीं बनाएगा। भारत ने इस बात को नकार दिया और 1968 की उस ट्रीटी पर आज तक अभी तक बिल्कुल भी साइन भारत ने नहीं करा है। और ये पांचों ही देश संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद है बेटा, सुरक्षा परिषद मतलब अगर आप ये कहें संयुक्त राष्ट्र संघ में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कुछ सबसे मजबूत संस्था वो है तो सुरक्षा परिषद है, ठीक है ना। सुरक्षा परिषद में टोटल 15 सदस्य होते हैं बेटा, 10 टेम्पररी है, अस्थायी है जो हर 2 साल में चेंज हो जाएंगे, और 5 स्थायी है। जो 5 स्थायी है ना, ये वो 5 देश है, इन 5 के पास परमानेंट सीट है, ये पक्के हैं वहां पे, और इनके पास एक स्पेशल पावर है, उस पावर को कहा जाता है वीटो पावर या निषेधाधिकार पावर। ये किसी भी मामले पर अगर ना बोल देंगे तो वो काम नहीं होगा। इन 5 में से अगर किसी एक ने भी बोल दिया कि ये काम नहीं होगा तो वो नहीं होगा। बहुत सी बार हमारे मुद्दे जब उठते हैं वहां पर तो चाइना अपने वीटो का इस्तेमाल कर करके रोक देता है। इससे हमें पता चलता है कि चाइना हमसे कितनी दुश्मनी रखता है, ठीक है ना, हमें आगे नहीं बढ़ने देना चाहता चाइना। अणुशक्ति संपन्न बिरादरी यानी संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन ने, जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य भी थे, दुनिया के अन्य देशों पर उन्नीस सौ अड़सठ की परमाणु अप्रसार संधि को थोपना चाहा। तो जो अणुशक्ति संपन्न बिरादरी, ठीक है, जो अणुशक्ति से संपन्न थे, जिनके पास परमाणु थे, ऐसी बिरादरी। अब उस बिरादरी में कौन-कौन से देश हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए, सोवियत संघ यूएसएसआर, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। और यही पांचों संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य भी थे, परमानेंट मेंबर भी थे, जिनके पास क्या है, निषेधाधिकार है, वीटो पावर है। इन लोगों ने उन्नीस सौ अड़सठ में एक परमाणु अप्रसार संधि पूरे विश्व पर थोपने की कोशिश करी कि भाई अब से उन्नीस सौ अड़सठ से अब कोई भी परमाणु नहीं बनाएगा, कोई भी अणुशक्ति नहीं बनाएगा। और ज्ञान क्या दिया गया था कि नहीं नहीं, इससे शांति स्थापित होगी। वारे वाह ज्ञानियों, तुम पांचों देश बना करके बैठे हो और दूसरा देश ना बनाए, तुम दुनिया को हमेशा से दबाते रहो, तुम पांचों देशों का वर्चस्व बना रहे। गलत बात, भारत ने इसको स्वीकार करने से बिल्कुल मना कर दिया। भारत हमेशा से इस संधि को भेदभावपूर्ण मानता आया था। भारत ने इस पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया। तो भारत हमेशा से इस संधि को भेदभावपूर्ण मानता है और भेदभाव वाली है कि भाई आप ये पांच देश को तो आपने पावरफुल बना दिया है और बाकी किसी के पास ही परमाणु नहीं छोड़ा, तो वो तो कमजोर दिखेंगे, और कमजोर दिखेंगे तो उनका शोषण होगा, उनके साथ अत्याचार, कोई भी देश उन पर अटैक कर देगा, जो कि गलत बात है। तो भारत ने कभी भी इस पर सिग्नेचर नहीं करे हैं, हस्ताक्षर नहीं करे हैं। भारत ने जब अपना पहला परमाणु परीक्षण किया तो इसे उसने शांतिपूर्ण परीक्षण करार दिया। पहला परमाणु परीक्षण कब करा है? उन्नीस सौ चौहत्तर में। तो उसको शांतिपूर्ण परीक्षण करार दिया है कि शांतिपूर्ण है, हम जो काम कर रहे हैं वो शांति के लिए कर रहे हैं। भारत का कहना था कि वह अणुशक्ति को सिर्फ शांतिपूर्ण उद्देश्यों में इस्तेमाल करने की अपनी नीति के प्रति दृढ़ संकल्प है। तो भारत ने कह दिया हम जो हमारे अणुशक्ति बना रहे हैं, हम परमाणु हथियार बना रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए है, शांति के लिए ही है। हमें किसी को डराना नहीं है, हमें किसी को मारना नहीं, किसी पे फोड़ना नहीं, पर बस हमारी ताकत भी दुनिया को पता रहे इसलिए।
जिस वक्त परमाणु परीक्षण किया गया था वह दौर घरेलू राजनीति के लिहाज से बड़ा कठिन था। उन्नीस सौ चौहत्तर वाले दौर की बात हो रही है कि घरेलू राजनीतिक रूप से वो बहुत ज्यादा कठिन दौर था। क्यों था वो देखिए। उन्नीस सौ तिहत्तर में अरब इजराइल युद्ध हुआ। इसके बाद पूरे विश्व में तेल के लिए हाहाकार मचा हुआ था। अरब राष्ट्रों ने तेल के दामों में भारी वृद्धि कर दी थी। अब इससे भारत पे क्या प्रभाव हुआ? भारत इस वजह से आर्थिक समस्याओं से घिर गया। भारत में मुद्रास्फीति बहुत ज्यादा बढ़ गई। देखिए अब उस समय जब हम उन्नीस सौ चौहत्तर में अब पहला जो हमारा परीक्षण कर रहे हैं उस समय घरेलू जो राजनीति है वो भी ठीक नहीं है, क्योंकि उन्नीस सौ तिहत्तर में अरब और इसराइल का युद्ध हुआ। अब आपको बताइए जो अरब कंट्रीज हैं, इराक, ईरान, यहीं से सारा का सारा तेल आता है। अब जब इन लोगों का युद्ध चल रहा है और अरब से तेल आने के लिए क्या है, कॉस्ट बढ़ गई, खर्चा बढ़ गया, तो अरब वालों ने हर देश को तेल बेचने के लिए क्या कर दिया, रेट बढ़ा दी, पैसे बढ़ा दिए। अब भारत सरकार को तेल खरीदने के लिए ज्यादा पैसा देना पड़ रहा है। अगर भारत सरकार ने ज्यादा दिया है तो लोगों से भी ज्यादा लेगी। अगर मान लीजिए कि सौ रुपए का पेट्रोल बिका है, लिया है सरकार ने, तो सरकार एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे रुपए हमसे लेगी। अब एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे लेने का मतलब क्या है, ये क्या हो गया, महँगाई बढ़ गई। तो यही तो बोला मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति का मतलब महँगाई बढ़ना होता है, ठीक है। हर चीज की कीमत बढ़ जाना, हर चीज की क्या है, वैल्यू बढ़ जाती है, प्राइस बढ़ जाती है। महँगाई वाला दौर आ गया था तो स्थिति थोड़ी सी खराब हो गई। उसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में तो आपातकाल लग ही जाएगा। हालाँकि राजनीतिक दलों के बीच विदेश नीति के बारे में छोटे-मोटे मतभेद जरूर है। हाँ, राजनीतिक दलों के बीच में विदेश नीति को लेकर के छोटे-मोटे मतभेद है। कोई कहता है सोवियत संघ की तरफ झुकाव होना चाहिए, कोई कहता है नहीं नहीं अमेरिका की तरफ, कोई इस प्रकार से, कोई इस प्रकार से, छोटे-मोटे जो मतभेद है वो है। लेकिन भारतीय राजनीति में विभिन्न दलों के बीच राष्ट्रीय अखंडता, अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की सुरक्षा तथा राष्ट्रीय हित के मसलों पर व्यापक सहमति है। परंतु भारतीय राजनीति की बहुत बढ़िया और बहुत सुंदर बात है ये, राष्ट्रीय अखंडता, अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की सुरक्षा तथा राष्ट्रीय हित के मसलों पर व्यापक सहमति है। तो अब यहाँ पे देखिए इन राजनीतिक दलों में छोटे-मोटे मतभेद है। कोई कहता है अमेरिका को सपोर्ट करो, कोई कहता है सोवियत संघ को सपोर्ट करो, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, छोटे-मोटे मतभेद हो सकते हैं। परंतु जब बात आ जाए भारत की एकता की, राष्ट्रीय एकता की, राष्ट्रीय अखंडता की, सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक है, फिर वहां विरोध नहीं है। राष्ट्रीय अखंडता सबसे ऊपर है, राष्ट्रीय एकता सबसे ऊपर है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की सुरक्षा और जो हमारी बाउंड्रीज है उनकी सुरक्षा होनी चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की बाउंड्रीज की सुरक्षा होनी चाहिए, उसमें कोई राजनीति नहीं, कोई पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सारी पार्टियाँ ने कह रहा नहीं, अंतर्राष्ट्रीय सीमा सुरक्षा हमारे लिए सबसे जरूरी है, इसमें कोई राजनीति नहीं चलेगी। और राष्ट्रीय हित, देश के भले के लिए जो भी काम हो वो होना चाहिए, उसमें पार्टी वार्टी सिस्टम नहीं। इस कारण हम देखते हैं कि उन्नीस सौ बासठ इकहत्तर के बीच जब भारत ने तीन युद्धों का सामना किया और इसके बाद के समय में भी जब जब समय पर कई पार्टियों ने सरकार बनाई, विदेश नीति की भूमिका पार्टी की राजनीति में बड़ी सीमित रही। देखिए अब उन्नीस सौ बासठ से इकहत्तर के बीच में भारत ने तीन युद्ध लड़े, बासठ में चाइना के साथ, पैंसठ और इकहत्तर में पाकिस्तान के साथ। अब अलग-अलग समय पर अलग-अलग पार्टियों ने सरकार बनाई, ठीक है। तो विदेश नीति की भूमिका पार्टी की राजनीति में बड़ी सीमित रही, ठीक है। अब जो विदेश नीति की जो भूमिका है, भाई विदेश नीति हमारी कैसी होनी चाहिए, कैसी नहीं होनी चाहिए, उसमें पार्टी की जो राजनीति की भूमिका वो बहुत कम है। इसमें मतलब विदेश नीति हमेशा देश के हित के लिए करी जाती है, किसी पार्टी के हित के लिए या उनके लिए नहीं है। देश का क्या हित होगा, तो यहाँ पर हमेशा पार्टी से ऊपर उठकर करके काम करना होता था, क्योंकि विदेश नीति हमारे लिए राष्ट्रीय हित तय करने वाली होनी चाहिए, हमारी सीमा रेखा की सुरक्षा के लिए होनी चाहिए, राष्ट्रीय अखंडता के लिए होनी चाहिए, राष्ट्रीय एकता के लिए होनी चाहिए, पार्टी के लिए नहीं। अब बात करेंगे भारत का परमाणु कार्यक्रम। ये अब जो है वो बॉक्स में दिया हुआ है और जो एक टॉपिक है वो भी आपका बॉक्स में ही दिया हुआ है। भारत ने परमाणु अप्रसार के लक्ष्य को ध्यान में रखकर की गई संधियों का विरोध किया, क्योंकि ये संधियाँ उन्हीं देशों पर लागू होने को थी जो परमाणु शक्ति से हीन थे। देखिए, अब भारत ने परमाणु अप्रसार के लक्ष्य को ध्यान में रखकर, परमाणु अप्रसार मतलब आपको परमाणु को बढ़ाना नहीं है। हमने देखा ना उन्नीस सौ अड़सठ में परमाणु अप्रसार संधि लेकर के आए पाँचों देश। अब इसमें देखिए बड़ी बात क्या है कि इन्होंने कहा इन पाँचों देशों के अलावा कोई नहीं बनाएगा, मतलब ये पाँच देश तो अभी भी बना सकते हैं, ये तो अभी भी और चाहे वो कर सकते हैं, पर इन पाँचों के अलावा कोई नहीं बनाएगा। और अगर ये पाँचों नहीं बनाए तो ऑटोमेटिकली इनका तो पहले से है, तो ये तो दूसरे देशों क्या करेंगे, दबाव बनाएँगे। अब चाइना ने बना रखा, चाइना तो पूरे एशिया को कंट्रोल कर सकता है क्योंकि उसके पास है और दूसरे देश ने नहीं बनाया तो, तो कंट्रोल कर लेगा, ठीक है। फ्रांस के पास है, ब्रिटेन के पास है, ये दबा दबदबा बनाएँगे। अमेरिका पूरे वर्ल्ड को कर ही रहा है वैसे वो कंट्रोल, ठीक है, पर कम से कम अपने कॉन्टिनेंट को कर लेगा। तो ये बोला गलत बात है। तो परमाणु अप्रसार की जितनी भी बातें थी हमेशा उन संधियों का भारत ने विरोध करा है। क्यों? क्योंकि हमेशा इन संधि ने किन देशों पर रोक लगाई है, उन्हीं देशों पर रोक लगाई है जिनके पास परमाणु शक्ति नहीं थी, जो परमाणु शक्ति से हीन थे। इन संधियों के द्वारा परमाणु हथियारों से लैस देशों की जमात के परमाणु शक्ति पर एकाधिकार को वैधता दी जा रही थी। परमाणु हथियारों से लैस मतलब ऐसे देश जिनके पास परमाणु हथियार थे उनको अब क्या परमाणु शक्ति पर एकाधिकार मिल रहा था कि हाँ भाई इन्हीं का अधिकार है, इन पाँच देशों के अलावा और किसी का ही अधिकार नहीं होगा। परमाणु शक्ति पर किसका अधिकार? इन पाँच देशों का अधिकार, बाकी किसी का भी अधिकार नहीं है। इसको वैधता, इसको लीगलिटी दी जा रही थी इस उन्नीस सौ अड़सठ की ट्रीटी के तहत। इसी कारण उन्नीस सौ पचानवे में जब परमाणु अप्रसार संधि को अनियत काल के लिए बढ़ा दिया गया तो भारत ने इसका विरोध किया और उसने व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि पर भी हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया। अब उन्नीस सौ पचानवे में क्या बोला गया, ये परमाणु अप्रसार संधि जो उन्नीस सौ अड़सठ में करी गई है इसको अनियत काल के लिए बढ़ा दिया कि भाई अब भी फिक्स टाइम नहीं है, कब तक ये संधि चलेगी, मतलब कब तक जिन देशों ने साइन करा है कब तक जिन देशों ने साइन करा उन देशों कब तक आप परमाणु नहीं बनाना पता नहीं। तो फिर जो और संधि हुई परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, कि भाई परमाणु का जो परीक्षण है, जो टेस्टिंग है, उस पर भी क्या कर दिया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया कि परमाणु का परीक्षण भी नहीं करेंगे कोई देश। परमाणु बनाना तो दूर की बात, परीक्षण पहले टेस्ट भी नहीं करना आपको, ऐसा प्रतिबंध वाली संधि भी करी। तो भारत ने इस पर भी हस्ताक्षर करने से मना कर दिया, बोलो हटो यहां से, हम ऐसी बात को नहीं मानते। हाँ, हम शांति को मानते हैं, हम शांति की बात पे चलेंगे, परंतु आप सिर्फ खुद का वर्चस्व दबाना चाहे, आप खुद का वर्चस्व बनाना चाहे, हम कभी भी ऐसी संधियों को समर्थन नहीं करेंगे। भारत ने उन्नीस सौ अट्ठानवे के मई में परमाणु परीक्षण किया और यह जताया कि उसके पास सैन्य उद्देश्यों के लिए अणुशक्ति को इस्तेमाल में लाने की क्षमता है। इसके तुरंत बाद पाकिस्तान ने परमाणु परीक्षण किए। अब उन्नीस सौ अट्ठानवे ग्यारह से तेरह मई के बीच में बेटा, ग्यारह से तेरह मई के बीच में भारत ने परमाणु परीक्षण कर लिया और दुनिया को दिखा दिया कि हमारे पास भी परमाणु शक्ति है और हम भी, हम में भी क्षमता है परमाणु बनाने की और हम में भी क्षमता है परमाणु का इस्तेमाल करने की, इसलिए हमें कोई डराए नहीं, हमें कोई धमकाए नहीं। हाँ, परंतु हम पहले से किसी भी परमाणु का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और बहुत कोशिशें करी गई थी विश्व के द्वारा, अमेरिका के द्वारा कि भारत परमाणु का परीक्षण ना कर पाए, ना कर पाए, परंतु एक गजब नेतृत्व अटल बिहारी वाजपेयी जी का रहा, गजब ही रोल साइंटिस्टों का सबका रहा और हमने परमाणु परीक्षण करके दुनिया को दिखाई ही दिया। इसीलिए मैं कहता हूं कि हमें पार्टियों से ऊपर उठना चाहिए। जितने भी प्रधानमंत्री बने, जितनी भी सरकारें बनी, सबका अपना अपना योगदान है। उन्होंने कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ वो कंट्रीब्यूशन दिया है, वो देश को आगे बढ़ाने के लिए ही दिया है। यह है अटल बिहारी वाजपेयी जी, उस समय के प्रधानमंत्री। इससे क्षेत्र में परमाणु युद्ध की आशंका को बल मिला। ठीक है, तो अब इससे क्या हुआ कि भाई अब भारत ने भी कर लिया, पाकिस्तान ने फिर अट्ठाईस मई को करा। ठीक है, तो अब इससे क्या हुआ, परमाणु युद्ध की आशंका को बल मिल गया। अब इस क्षेत्र में क्या है, चाइना के पास परमाणु बम, भारत के पास, पाकिस्तान के पास, तो अब इससे क्या है, परमाणु युद्ध होने की आशंका बढ़ गई, क्योंकि पहले तो सिर्फ चाइना के पास था, अब भारत और पाकिस्तान के पास भी हो गया। और इसलिए उन्नीस सौ निन्यानवे में जब कारगिल का युद्ध हुआ तभी तो दुनिया डर गई थी कि भाई दोनों देशों के पास परमाणु है। अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी भारतीय उपमहाद्वीप में हुए परमाणु परीक्षण को लेकर बहुत नाराज थी और उसने भारत तथा पाकिस्तान दोनों पर कुछ प्रतिबंध लगाए जिन्हें बाद में हटा लिया गया। अब अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी, ये अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी कहाँ की है, कौन सी अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी है? इसमें अमेरिका, अमेरिका ये चारों पांच जो बड़े सुपीरियर देश है, खास करके यूरोप वाले जो देश है, ये लोग नाराज हो गए भारत से और पाकिस्तान से। क्यों नाराज हो गए? बोले तुमने क्यों बनाया परमाणु, तो क्यों नहीं बना सकते हम, नहीं बना सकते हम, नहीं तुम्हें नहीं बनाना चाहिए था परमाणु। तो इन्होंने क्या करा, भारत और पाकिस्तान पर कुछ प्रतिबंध लगा दिए, कुछ रोक लगा दी, जैसे भाई व्यापार नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है ना, कोई भी देश इनके साथ व्यापार नहीं बनाएगा, कोई देश इनके साथ अच्छे संबंध नहीं बनाएगा, ऐसा सब कुछ। पर वो बाद में सब हटा लिए गए, भारत ने परमाणु कर लिया, परीक्षण कर लिया और दुनिया को बोल दिया जो करना वो करो, हमने तो कर लिया।
भारत की परमाणु नीति में सैद्धांतिक तौर पर यह बात स्वीकार की गई कि भारत अपनी रक्षा के लिए परमाणु हथियार रखेगा, लेकिन इन हथियारों का प्रयोग पहले नहीं करेगा। अब भारत ने हमेशा हमारी नीति में, अपनी नीति में ये कहा है कि भारत ने ये जो परमाणु हथियार बना है ये अपनी रक्षा के लिए बना है, अपने डिफेंस के लिए बना है, खुद को बचाने के लिए बना है। हम कभी भी पहले से इनका इस्तेमाल नहीं करेंगे। नो फर्स्ट यूज की जो पॉलिसी है वो कल भी थी, आज भी है और आगे भी भारत की रहेगी। भारत की परमाणु नीति में यह बात दोहराई गई कि भारत वैश्विक स्तर पर लागू और भेदभावहीन परमाणु निशस्त्रीकरण के प्रति वचनबद्ध है ताकि परमाणु हथियारों से मुक्त विश्व की रचना हो। अब भारत ने हमेशा से ये बात कही, बार-बार इन बातों को दोहराया कि वैश्विक स्तर पर लागू भेदभावहीन, भेदभावहीन मतलब पूरे विश्व में ऐसी संधियाँ या ऐसी ट्रीटी जिनमें भेदभाव नहीं होगा, भेदभावहीन मतलब भेदभाव ना हो, ऐसे परमाणु निशस्त्रीकरण के लिए भारत प्रति वचनबद्ध है। मतलब भारत ने कहा कि अगर पूरी दुनिया में ऐसी संधियाँ, ऐसी ट्रीटी होती है जिसमें किसी भी देश के साथ भेदभाव ना हो और सब देश अपने हथियारों को, शस्त्रों को हटाना चाहे, डिस्ट्रॉय करना चाहे, खत्म करना चाहे, भारत उसके लिए वचनबद्ध है। भारत सबसे पहले ऐसी ट्रीटी पर साइन करेगा। हाँ, पर शुरुआत क्या करे, अमेरिका ये सब अपने हथियारों को हटाने की बात करे, हम खुद हथियार हटा देंगे। तो भारत ने शांति के लिए बोला कि हम शांति को मानते हैं, हम शांति स्थापित करना चाहते हैं, परंतु पहले जितने भी देशों के पास परमाणु हथियार है वो भी छोड़े, ऐसा ना हो कोई बना ले और फिर दूसरों पर आप रोक लगाओ, ये अच्छी बात नहीं। अब बात करते हैं विश्व राजनीति के बदलते समीकरण। 1977 में जनता पार्टी की सरकार बनी। इस सरकार ने घोषणा की कि सच्ची गुटनिरपेक्ष नीति का पालन किया जाएगा। यह है मोरारजी देसाई, जो 1977 में जनता पार्टी की सरकार का मुखिया है, मतलब प्रधानमंत्री बनते हैं। तो इन्होंने ये कहा कि सच्ची गुटनिरपेक्ष नीति का पालन होगा। सच्ची गुटनिरपेक्ष नीति का मतलब क्या है? इसका आशय यह था कि विदेश नीति में सोवियत संघ के प्रति आए झुकाव को खत्म किया जाएगा। तो ये कहा गया कि जो सोवियत संघ के प्रति झुकाव रहा है जवाहरलाल नेहरू का, इंदिरा गांधी जी का, इस झुकाव को खत्म करा जाएगा और अमेरिका और सोवियत संघ के संबंधों को लेकर के हम सच्ची गुटनिरपेक्षता निभाएँगे, हम सच में दोनों के साथ बैलेंस वाला रिश्ता निभाएँगे। इसके बाद की सभी सरकारों ने, चाहे कांग्रेस की रही हो या गैर कांग्रेस रही हो, गैर कांग्रेस का मतलब क्या है, जो कांग्रेस की ना हो, उसके कांग्रेस के अलावा कोई हो, चीन के साथ बेहतर संबंध बनाने और अमेरिका के साथ नजदीकी रिश्ते बनाने की पहल करी। तो फिर चाहे 1977 के दौर के बाद चाहे कांग्रेस हो चाहे कोई भी दूसरी पार्टी हो, सबने चीन के साथ अच्छे संबंध बनाने की कोशिश करी और अमेरिका के भी थोड़ा नजदीक जाने की कोशिश करी गई है। भारतीय राजनीति में और आमतौर पर जो चलने वाली जितनी भी जो डिबेट्स होती हैं भारतीय राजनीति में, भारत की विदेश नीति को विशेष तौर पर दो संदर्भों में देखा जाता है। देखिए, अब भारत की जो विदेश नीति उसको दो संदर्भों में देखा जाता है, दो तरीके से देखते हैं हम लोग। पहला, एक तो पाकिस्तान को लेकर भारत के रुख के संदर्भ में, भाई पाकिस्तान को लेकर के भारत का क्या रुख है, भारत क्या सोचता है पाकिस्तान को लेकर करके, ठीक है। और दूसरा भारत अमेरिका के संबंधों के बारे में, ठीक है, भारत और अमेरिका के संबंध कैसे हैं और भारत पाकिस्तान को लेकर के क्या सोचता है, इन दो को लेकर के हमेशा विदेश नीति को फोकस करा गया है।
1990 के बाद के दौर में अमेरिका समर्थक विदेश नीति अपनाने के लिए शासक दलों की आलोचना हुई। 1990 के दौर के बाद हमने क्या करा, अमेरिका समर्थक विदेश नीति अपनाई, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हमने हमारी अर्थव्यवस्था का एलपीजी कर दिया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण हम लोगों ने कर दिया। ये क्या था, ये पूंजीवाद की तरफ एक हमारा कदम था, कैपिटलिज्म की तरफ हमारा कदम था। तो शासक दलों की बुराई हुई कि भाई आप लोग क्या अमेरिका समर्थित जो नीतियां हैं, रणनीतियां उनको अपना रहे हैं, आप समाजवाद को छोड़ रहे हैं, जो कि गलत है। विदेश नीति हमारे हमेशा राष्ट्रीय हितों को ध्यान में रखकर बनाई जाती है। कोई भी देश हो, वो जब विदेश नीति बनाता है तो अपने राष्ट्रीय हितों को देखता है कि देश के लिए भले वाली बात कौन सी है, वो दूसरे देश का भला नहीं देखता, खुद के भला देख करके बनाता है। रूस लगातार भारत का एक महत्वपूर्ण मित्र बना हुआ है, लेकिन 1990 के बाद से रूस का अंतर्राष्ट्रीय महत्व कम हुआ है। देखिए, अब रूस कल भी दोस्त था, आज भी है और आगे भी रहेगा। रूस का साथ ना हमने छोड़ा ना हम, हमारा रूस ने साथ छोड़ा। परंतु 1990 वाले दौर ऐसा था जब अमेरिका का वर्चस्व था बेटा, ठीक है। आप जब वो वाली किताब पढ़ेंगे उसमें चैप्टर वन शीत युद्ध पढ़ लिया आपने, दूसरा चैप्टर किस प्रकार से सोवियत संघ का विघटन हुआ वो, और तीसरा वो चैप्टर जो कि एनसीईआरटी ने हटा दिया है परंतु उसमें अमेरिका के वर्चस्व के बारे में बता रखा है, किस प्रकार से पूरी दुनिया में अमेरिका का वर्चस्व है वो। तो अमेरिका का वर्चस्व उस समय बढ़ चुका था, तो इसलिए हमने थोड़ी सी नीतियां अमेरिका के पक्ष वाली नीतियां बनाई। ये रूस का झंडा है। इसी कारण भारत की विदेश नीति में अमेरिका समर्थक रणनीतियां अपनाई गई। इसके अतिरिक्त मौजूदा अंतर्राष्ट्रीय परिवेश में सैन्य हितों के बजाय आर्थिक हितों को ज्यादा जोर दिया गया। देखिए 1990 के दौर के बाद अगर आप देखेंगे, सैन्य हितों से मतलब मिलिट्री को ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी गई, आर्थिक हितों को ज्यादा जोर दिया गया है कि कैसे भी करके हर देश के बीच में व्यापार बढ़े, हर देश के बीच में वस्तुओं का, सेवाओं का आदान प्रदान ज्यादा हो। इसीलिए क्या है, आप देखिए उन्नीस सौ पचानवे में डब्ल्यूटीओ बनाया जाता है, विश्व व्यापार संगठन बनाया जाता है। मैंने आपको क्या कहा था कि पूरी दुनिया में अगर कोई शांति स्थापित कर सकता है तो सिर्फ और सिर्फ व्यापार है, और वही काम यहाँ पर हो रहा है। आप देखिए ना, जापान ने के पास ना आर्मी है, ना नेवी है, ना एयरफोर्स है, कुछ भी नहीं है, फिर भी वो इतनी गजब की अर्थव्यवस्था है। क्यों? क्योंकि वो आर्थिक पे ज्यादा फोकस कर रहा है, वो इकोनॉमिक पे ज्यादा फोकस कर रहा है। इसका भी असर भारत की विदेश नीति में अपनाए गए विकल्पों पर पड़ा। तो इसका भी जो असर है वो भारत ने जो विदेश नीति अपनाई है उस पर पड़ा है। इसके साथ ही साथ इस अवधि में भारत और पाक संबंधों में भी कई नई बातें जुड़ी। कश्मीर दोनों देशों के बीच मुख्य मसले के तौर पर कायम है, लेकिन संबंधों को सामान्य बनाने के लिए दोनों देशों ने कई प्रयास किए हैं। देखो, फिर भी कश्मीर तो इंपॉर्टेंट मुद्दा बना हुआ ही, परंतु फिर भी रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए दोनों देशों ने काफी प्रयास करे हैं। जैसे कि सांस्कृतिक आदान प्रदान, सांस्कृतिक आदान प्रदान करना, नागरिकों का एक देश से दूसरे देश में आना जाना, आर्थिक सहयोग करना समय समय पर, ये सबसे क्या है, रिश्ते बेहतर बनाने की कोशिश करी गई। एक जगह से दूसरी जगह के लिए बस चलाना, जो एक देश के नेता या दूसरे देश के नेता है वो एक दूसरे के आना जाना, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ का आना जाना, ठीक है, भाषा का आदान प्रदान, संस्कृति का आदान प्रदान, ये सब कुछ करना, इससे जिससे कि दोनों देशों के बीच में संबंध अच्छे हों।
बहरहाल इन सारे प्रयासों के बावजूद 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध की स्थिति पैदा हो गई, ठीक है ना। परंतु पाकिस्तान को पसंद ही नहीं आ रहा अच्छे रिश्ते रखना, उनको पसंद ही नहीं अच्छे रिश्ते रखना, तो फिर भाई वो 1999 में आकर के फिर से कारगिल की लड़ाई छिड़ जाती है। ऐसे माहौल में शांति प्रयासों को धक्का लगा, लेकिन स्थायी तौर पर अमन कायम करने के लिए प्रयास जारी है। अब जब नाइन उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल की लड़ाई हुई तो उसे जो शांति प्रयास थे हमारे, उसको थोड़ा सा धक्का लगा, चोट पहुंची हमें, परंतु फिर भी कोशिश है अमन शांति बनाए रहे, इसके प्रयास दोनों देशों की तरफ से जारी है। आज के लिए इतना ही, और ये जो चैप्टर है हमारा Chapter-4 भारत के विदेश सम्बंध, ये भी पूरा कंप्लीट हो गया है। आपको इसमें कोई डाउट, कोई परेशानी हो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, और बच्चों कैसा लगा ये चैप्टर वो भी बताइएगा, और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।